यूपीएससी का प्रिपरेशन करते वक्त हमें एक इम्पॉर्टेंट सब्जेक्ट का प्रिपरेशन करना होता है जिसके दो पेपर हमें मेंस में होते हैं, उसे ऑप्शनल सब्जेक्ट बोलते हैं। ऑप्शनल मतलब क्या कि यूपीएससी ने कुछ सब्जेक्ट की लिस्ट दी है, उस सब्जेक्ट में से हमें एक सब्जेक्ट चॉइस करना है, वो ऑप्शनल हमारे ऊपर है, हम कौन सा चॉइस करेंगे। बाकी सभी जो यूपीएससी का प्रीलिम्स का स्ट्रक्चर हमने देखा, मेंस का स्ट्रक्चर हमने देखा, तो GS1, GS2, GS3, GS4, SA या अदर जो सभी पेपर्स है सबके लिए सेम है। बट ऑप्शनल जो है उसकी जो लिस्ट यूपीएससी के नोटिफिकेशन में दी हुई है उसमें से कोई भी एक सब्जेक्ट कैंडिडेट ने खुद से एज ऑप्शनल चॉइस करना है, उसका प्रिपरेशन करना है। वो सब्जेक्ट 500 मार्क के लिए आएगा, मतलब 250-250 मार्क के दो पेपर्स आएंगे और उसके ऊपर जो आपको सिलेबस दिया है उसके ऊपर वैरायटी ऑफ क्वेश्चंस यूपीएससी पूछेगा। तो अभी के वीडियो का ऑब्जेक्टिव हमारा क्या है कि जो ऑप्शनल पेपर है उसका बिगिनिंग लेवल पे हमें कैसा सोचना है, क्या उसके कौन से कौन से सब्जेक्ट्स यूपीएससी ने नोटिफिकेशन में दिए हैं, उसके बारे में सोचते वक्त हमें क्या सोचना है और एक नए तैयारी शुरू करने वाले कैंडिडेट ने उसका प्रिपरेशन कब से स्टार्ट करना है, इसके बारे में हम सोचेंगे। और अगर हम 25 या 26 सब्जेक्ट में से एक सब्जेक्ट चॉइस कर रहे हैं, सपोज आपके सामने 25 या 26 चीजें रखी है और आपको बोला कि उसमें से एक ही चीज उठानी है, तो क्या हम आंख बंद करके उसमें से एक चीज उठाएंगे? तो उसका आंसर है नो। यूपीएससी के लिए जो भी करना है, इनफैक्ट यूपीएससी के लिए नहीं, लाइफ में भी जो भी हमें डिसीजन लेनी है that must be based on certain logic. Logic के बेसिस पे ही वो हमें लेनी चाहिए। तो 26 में से एक हमें लेना है जिसका 500 मार्क्स का वेटेज है। 1750 में से अगर हम 500 मार्क्स देखेंगे लगभग 30-35% का वेटेज जिसको है वो ऑप्शनल क्या हम ऐसे ही चॉइस करें, मेरे फ्रेंड ने लिया है इसके लिए मैं लूंगा, या यूपीएससी का जो टॉपर है उसका इस साल का ऑप्शनल ये है तो मैं ये लेता हूं, ये प्रायोरिटी पे सोच रहती है बच्चों की, वो नहीं होनी चाहिए। तो हम थोड़ा सा क्रूड लेवल पे भी देखेंगे कि एक ऑप्शनल अगर हमें सिलेक्ट करना है तो किस वे से हमें करना पड़ेगा बिगिनिंग के लेवल पे।
सबसे पहले हम देखते हैं कि क्या लिस्ट क्या दी है यूपीएससी ने। तो यहां पे हमें पता चलेगा कि यूपीएससी ने ये लिस्ट दी है। हम देखते हैं सभी एक एक करके। ओके, सिर्फ अंडरस्टैंडिंग लेवल पे हम देखेंगे कि कौन से कौन से, हम डेप्थ में नहीं जाएंगे इसके, ना हम सिलेबस में जाएंगे ना हम पेपर में जाएंगे, अभी हमारा वो कंसर्न नहीं है। अभी हमारा ऑब्जेक्टिव है कि एक बेसिक लेवल पे ऑप्शनल के बारे में हमारी सोच क्या होनी चाहिए while preparing for UPSC at the earliest stage. Okay, so agriculture है, एंथ्रोपोलॉजी है, chemistry, economics, geography, geology, law, mathematics, medical science, physics, psychology, sociology, zoology, animal husbandry and veterinary science, botany, civil engineering, commerce and accountancy, electrical engineering, history, management, mechanical engineering, philosophy, political science and international relations, public administrations, statistics. ये यूपीएससी ने लिस्ट दी है अपने नोटिफिकेशन में। और लिटरेचर्स, ये लिटरेचर्स जो भी है अलग अलग लैंग्वेज में, उसमें से कोई भी एक लिटरेचर का आप ले सकते हैं। For example Assamese literature, Bodo literature, Marathi literature, English literature, Hindi literature, तो ये उन्होंने लिस्ट दी हुई है। तो यहां पे अगर हम देखेंगे ऑप्शनल्स, तो अलग अलग डिफरेंट डिफरेंट जो सब्जेक्ट है वो अलग अलग स्ट्रीम से भी, लाइक मेडिकल साइंस है, हमें देखेगा सिविल इंजीनियरिंग भी है, कॉमर्स भी है, हिस्ट्री भी है। अभी हमने कोई भी एक ऑप्शनल चॉइस किया, वो कैसे करना है ये हम आगे देखेंगे। सपोज हमने हिस्ट्री ये किया, तो वहां पे क्या होगा, हमें दो पेपर्स आएंगे, हिस्ट्री 1 और हिस्ट्री 2। ये 250 मार्क के लिए रहेगा और ये 250 मार्क के लिए, 250 250, टोटल 500 मार्क्स के लिए। अभी कोई कैंडिडेट हिस्ट्री चॉइस करेगा, कोई जियोग्राफी चॉइस करेगा, तो वो जियोग्राफी का पेपर सेम डे में होंगे ये। तो एक कैंडिडेट हिस्ट्री लिख रहा है, दूसरा कैंडिडेट जियोग्राफी लिख रहा है, तीसरा पॉलिटिकल साइंस इंटरनेशनल रिलेशंस, चौथा फिलोसॉफी लिख रहा है। तो हर एक के लिए अलग अलग आएगा। सो क्रूशियल चीज ये है कि हम कौन सा ऑप्शनल चॉइस करते हैं, क्योंकि हम हर एक की स्टडीज अलग अलग डिग्री में हुई है, ग्रेजुएशन अलग अलग वे से हुआ है, हमारा इंटरेस्ट थोड़ा सा अलग हो सकता है, ओके, हमारे पास बाकी जो गाइडेंस है वो अलग हो सकता है। तो किस बेसिस पे हमने ये करना चाहिए, कौन सा ऑप्शनल चॉइस करना चाहिए?
तो इसके लिए मैं कुछ क्राइटेरिया बताता हूं। एक 5 से 6 क्राइटेरिया में हमें वो बिठा के देखना है कि बाबा कौन सा मैं ये ले सकता हूं। बहुत सारे कैंडिडेट मैंने ऐसे देखे हैं कि स्टार्ट में ही बाकी कुछ नहीं सोचा, अभी यूपीएससी का सिलेबस भी नहीं पता, स्ट्रक्चर भी नहीं पता, और डायरेक्ट पूछे सर हिस्ट्री कैसा रहेगा, या मेरा बैकग्राउंड कॉमर्स है तो क्या मैं कॉमर्स ले लूं। ठीक है, आप उस स्टेज पे भी ये सोच रहे हैं, ये बहुत बड़ी बात है कि हमें पता है, नहीं तो बहुत सारे कैंडिडेट को ऑप्शनल होते हैं ये भी नहीं पता है। तो ऑप्शनल ऐसी कोई चीज है ये पता होना भी बहुत अच्छी बात है, बट डे वन को ही मैं डिसाइड करूंगा कि मेरा ऑप्शनल कौन सा रहेगा, इस वे से हमें नहीं सोचना है। ओके, हमें ऑप्शनल की तैयारी अभी किसी भी कैंडिडेट ने स्टार्ट की तो सबसे पहले जो जीएस के सब्जेक्ट है, हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटी, इकोनॉमिक्स, इसका एक बेसिक लेवल पे कुछ ना कुछ अंडरस्टैंडिंग होना चाहिए। तो मेरा मानना यह है कि एटलीस्ट 2.5 से 3 महीने की, इतना ज्यादा नहीं तो पकड़ो 1.5 महीना एटलीस्ट पहले एक सिलेबस का अंडरस्टैंडिंग, उसके बाद हिस्ट्री, ज्योग्राफी जो आपके प्रीलिम्स में भी आने वाले हैं और जो मेंस में भी आने वाले हैं, उसका एक बेसिक एनालिसिस और बेसिक स्टडी, ताकि हमें पता चले कि हमारा इंटरेस्ट थोड़ा बहुत कहाँ पे है या यूपीएससी के लिए प्रिपेयर करना है हमें। पहले जीएस किस वे से ये पता चल गया तो हम क्या सोच सकते हैं फिर और स्पेशलिस्ट वे से हम ऑप्शनल के तरफ पहले तो चॉइस करने की तरफ जा सकते हैं। अदरवाइज क्या होगा, मुझे सिर्फ हिस्टोरिकल चीजें पसंद है इसके लिए हिस्ट्री लेना डे वन को ही, या मेरा ग्रेजुएशन कॉमर्स में हुआ है इसके लिए डे वन में ही मैं वही लूंगा, ये सोच हमें क्या कर सकती है, यूपीएससी में कंपटीशन से बाहर कर सकती है। सो हमें इसके बारे में प्रॉपर वे से यहां पे सोचना पड़ेगा। उसके पहले हमें अंडरस्टैंड करना पड़ेगा कि यूपीएससी में ऑप्शनल की जो सिस्टम है वो पहले बनाई ही क्यों, ये हमें अंडरस्टैंड करना है। सो यूपीएससी में दो टाइप का अगर हम देखेंगे तो सिलेबस है, एक सबके लिए कॉमन है वो, और दूसरा है ऑप्शनल। कॉमन ये जनरल स्टडीज के आसपास जाता है और ऑप्शनल जो सब्जेक्ट है वो एक सब्जेक्ट हमें चॉइस करना है और पर्टिकुलरली उसके डेप्थ में जाना है, राइट। क्यों है ऐसा? तो एक जो आईएएस रहता है वो क्या रहता है, पहले डिस्ट्रिक्ट मैजिस्ट्रेट रहता है, तो उसको क्या करना है, डिस्ट्रिक्ट मैजिस्ट्रेट जब रहेगा तब उसको जनरलिस्ट वर्क करना है, day to day administration, implementation of decisions जो भी मिनिस्ट्री लेगी या गवर्नमेंट लेगा उसको इंप्लीमेंट करना। ओके, ये उसका वर्क रहेगा। दूसरा उसका वर्क रहेगा, सपोज एक आईएएस सीनियर हो गया, तो आपने देखा होगा कि किसी आईएएस को सपोज वो बैकग्राउंड से है आर्ट्स या किसी और बैकग्राउंड से है, हम ग्रेजुएशन को कंसीडर कर रहे हैं, बैकग्राउंड से, बट अभी कोई ऐसी कमेटी है जिसमें क्या करना है, एनवायरमेंटल इंपैक्ट असेसमेंट करना है। फॉर एग्जांपल वेस्टर्न घाट का एनवायरमेंटल इंपैक्ट असेसमेंट करना है किसी भी प्रोजेक्ट के लिए, तो वही आर्ट्स बैकग्राउंड का आईएएस एनवायरमेंट रिलेटेड कमेटी का क्या बनेगा, वो हेड बन सकता है। मतलब क्या चाहिए उसको, वहां पे एक स्पेशलिस्ट अप्रोच से उस कमेटी को अंडरस्टैंड करना पड़ेगा, वैसे रिपोर्ट तैयार करनी पड़ेगी। इसका मतलब क्या है, एक आईएएस कुछ फेज तक जनरलिस्ट एज ए वर्क करेगा तो उसका जनरलिस्ट नॉलेज चेक होगा, क्या वो एक पर्टिकुलर सब्जेक्ट उसको हैंड ओवर किया तो उसके डेप्थ में जा सकता है क्या, उसका स्पेशलिस्ट अप्रोच क्या है, ये अंडरस्टैंड करने के लिए यूपीएससी ने ऑप्शनल सिस्टम रखी है। अदरवाइज एक का हिस्ट्री है, एक का जियोग्राफी है, एक का पॉलिटी है, तो ये तीनों के सब्जेक्ट अलग अलग है, फिर इनको एट पार कैसे लाएंगे, ये भी क्वेश्चन आता है। बट यहां पे यूपीएससी की प्रायोरिटी किस चीज को है, यूपीएससी की प्रायोरिटी है एक कैंडिडेट की एनालिटिकल और स्पेशलिस्ट अप्रोच क्या है। उसको कोई भी पकड़ो, जुडिशियल कमीशन में उसको ये किया, या कोई किसी भी बैकग्राउंड का है और उसको इकोनॉमिक आरबीआई का गवर्नर बना दिया, लाइक that, अलग अलग फील्ड रह सकती है। तो क्या वो स्पेशलिस्ट डेप्थ में जा सकता है क्या, ये देखने के लिए यूपीएससी ने क्या किया, ये सिस्टम बनाई है। ये सिस्टम बनाए, हमें उसमें से अच्छे से अच्छे मार्क्स लाने हैं, तो सबसे पहले हमें क्या करना पड़ेगा, सिलेक्शन करना पड़ेगा। जैसे कि अभी मैंने बताया, अगर 25 चीजों में से हमें एक चीज एग्जैक्टली निकालनी है तो हमारे पास कुछ तो लॉजिक चाहिए, वहां से ही हमें स्टार्ट करना चाहिए, न कि ऐसा पता चला कि मैंने XYZ एक ऑप्शनल लिया, उसका प्रिपरेशन स्टार्ट किया, 2 महीने तक किया और पता चला अरे मुझे तो ये डिफिकल्ट जा रहा है, मेरे पेपर चेक करने वाला कौन है, मुझे गाइडेंस देने वाला कौन है, इसका अरे मटेरियल भी अवेलेबल नहीं है, तो क्या होगा, प्रॉब्लम क्रिएट होगा, दो महीने हमारे वेस्ट जाएंगे।
सो अभी एक जनरल वे से देखते हैं कि एक कैंडिडेट जब यूपीएससी का ऑप्शनल सिलेक्ट करता है, सक्सेसफुल कैंडिडेट हम बोलेंगे, तब वो कौन से कौन से वे से उसको सोचता है। ये क्रूड लेवल पे और बिगिनिंग के लेवल पे हम सोच रहे हैं। जैसे कि मैंने स्टार्ट में ही बताया कि प्रिपरेशन स्टार्ट करने के बाद 1.5 से 2 महीने में हमें सोचना है, एक प्रॉपर काउंसलर के साथ बैठ के, मेंटर के साथ बैठ के हमें उसकी डिसीजन लेनी है, क्योंकि 24 में से एक हमको चॉइस करना है, तो वो बहुत कॉशियसली हमें डिसीजन लेनी है। सो अगर हम सिलेक्शन करेंगे किसी भी इसका, तो पहला क्राइटेरिया अकॉर्डिंग टू मी पहला ये होना चाहिए इंटरेस्ट। मेरा उस पर्टिकुलर सब्जेक्ट में इंटरेस्ट क्या है। फॉर एग्जाम्पल, मुझे कविताएं पढ़ना पसंद ही नहीं, मुझे नॉवेल पढ़ना पसंद ही नहीं, और मैं लिटरेचर का कोई सब्जेक्ट ले रहा हूं, तो वो मेरे लिए सुसाइड हो सकता है। या मुझे करंट अफेयर्स करना ही नहीं है ज्यादा, मुझे उसमें इंटरेस्ट नहीं है, इंटरनेशनल अफेयर्स में इंटरेस्ट नहीं है, और पॉलिटिकल साइंस इंटरनेशनल रिलेशंस लिया तो उसको day to day change update करना पड़ेगा आपको। ओके, सो इस वे से हमें मेरा इंटरेस्ट क्या है, अब इंटरेस्ट की डेफिनेशन भी यूपीएससी के लिए होनी चाहिए। इंटरेस्ट मतलब क्या, किसी को लगेगा कि जनरली बचपन में क्या हमें वॉर्स बहुत ज्यादा पसंद होती है, तो हमें लगता है ओके हिस्ट्री की बहुत सारी नाम मुझे याद है तो मेरा इंटरेस्ट हिस्ट्री की तरफ है, चलो हिस्ट्री ले लेता हूं। ऐसा नहीं, मैं यहाँ पे इंटरेस्ट की डेफिनेशन ये करूंगा कि मेरा जनरल अंडरस्टैंडिंग उस सब्जेक्ट का है और मैं उसको आगे पढ़ सकता हूं, मुझे बोर नहीं हो रहा है और मैं उसको प्रिपेयर कर सकता हूं मेहनत से फॉर the UPSC. तो इसको मैं इंटरेस्ट बोल सकता हूं। इंटरेस्ट मतलब क्या, मुझे ये कविताएं पसंद ही होनी चाहिए, यही होना चाहिए, ऐसा नहीं है। इंटरेस्ट की डेफिनेशन मैं फिर से एक बार करता हूं कि मुझे ये सब्जेक्ट पढ़ते हुए बोर नहीं हो रहा है, मैं उसको और ज्यादा डेप्थ में जाके यूपीएससी के लिए पढ़ सकता हूं, उसका प्रिपरेशन कर सकता हूं, तो ये मेरी इंटरेस्ट की डेफिनेशन रहेगी। दूसरा, स्मार्ट वर्क के हिसाब से यूपीएससी में क्या चाहिए, दोनों चाहिए, स्मार्ट वर्क भी चाहिए, हार्ड वर्क भी चाहिए, दोनों का अच्छे से कॉम्बिनेशन चाहिए। Okay, without hard work smart work कैसा करना है ये हमें पता नहीं चलेगा, और स्मार्ट वर्क के बिना हार्ड वर्क का फायदा नहीं। तो यहाँ पे एक जो सक्सेसफुल कैंडिडेट है वो स्मार्ट वे से क्या सोचता है कि इसका सिलेबस क्या है, कितना बड़ा है सिलेबस, फर्स्ट थिंग, ओके। और दूसरा देखता है कि जीएस में ये सिलेबस कितना सिमिलर है। फॉर एग्जाम्पल, अगर हम हिस्ट्री लेंगे तो इसको प्रीलिम्स में भी हेल्प होगी और मेंस में भी जीएस 1 में हमें हेल्प होगी। लगभग 120 मार्क का जीएस 1 में हमें हेल्प करेगा, ये कॉमन रहेगा पढ़ाई।
ज्योग्राफी लेंगे तो भी सेम फायदा होगा। पॉलिटिकल साइंस, इंटरनेशनल रिलेशन को तो कॉन्स्टिट्यूशन के ऊपर प्रीलिम्स में क्वेश्चन आएंगे 15 के आसपास, और हमें जो मेंस रहेगी उसमें लगभग 120, 130, 40 मार्क का आएगा। GS4 में भी जो फिलोसॉफर्स है, फिलोसॉफी रिलेटेड क्वेश्चन है, वहां पे आ जाएंगे हमें। सो कुछ कैंडिडेट इस वे से सोचते हैं। तीसरा यहां पे पॉइंट अगर हम कंसिडर करेंगे तो तीसरा पॉइंट ये है कि सिलेबस के बाद हमें चाहिए कंसाइज और इफेक्टिव मटेरियल। सो मटेरियल कैसे अवेलेबल है इसका मटेरियल, अभी मटेरियल की डेफिनेशन यहां पे मैं करूंगा। मटेरियल तो बहुत सारा है, हिस्ट्री का आप जाके देखेंगे तो हर 15 दिन में, हर महीने में 2-2 4-4 बुक अच्छी खासी पब्लिश हो रही है। बट हमें मटेरियल चाहिए। हम क्यों पढ़ रहे हैं ऑप्शनल? वो हमें उसमें पीएचडी करनी है? नो, हमें कोई भी पीएचडी नहीं करनी है। सबसे पहले दिमाग में हमें यह रखना है कि मैं जो भी कुछ पढ़ रहा हूं, जो भी तैयारी कर रहा हूं, वो सिर्फ और सिर्फ यूपीएससी की पोस्ट के लिए कर रहा हूं। वहां की रिक्वायरमेंट क्या है उसके ऊपर हमें फोकस रहना पड़ेगा, टोटली प्रोफेशनल होना पड़ेगा। तो मुझे मटेरियल कैसा अवेलेबल है, कंसाइज मटेरियल अवेलेबल है क्या, इफेक्टिव मटेरियल अवेलेबल है क्या, इसके ऊपर हमें फोकस करना पड़ेगा। ओके, नेक्स्ट चीज है गाइडेंस। मुझे गाइड करने वाला उस पर्टिकुलर सब्जेक्ट के लिए कौन है? गाइड करने वाले बहुत मिलेंगे, ओके, बट एकेडमिक्स का गाइडेंस डिफरेंट है और यूपीएससी के लिए जो सोच है वो डिफरेंट है। सो गाइडेंस मतलब मुझे क्या क्या टॉपिक्स पढ़ने हैं, यहां से लेके मुझे आंसर राइटिंग कैसे करनी है, मुझे प्रॉपरली आंसर्स कौन चेक करके देगा कि यूपीएससी में कहां पे एरर्स हो रही है, ये मुझे कहां से पता चलेगा, ये इसको हम ट्रू गाइडेंस बोलेंगे यूपीएससी के लिए। सो ये चार फैक्टर हमें कोई भी ऑप्शनल सिलेक्ट करते वक्त जो हम बिगिनिंग में सोचने चाहिए वो ये है। सबसे पहला मेरा जनरल इंटरेस्ट क्या है, दूसरा सिलेबस, एक सिलेबस कितना बड़ा है, वो स्टैटिक है डायनामिक है। फॉर एग्जांपल हिस्ट्री में सिलेबस क्या रहता है, स्टैटिक, हिस्ट्री चेंज नहीं होगी। वहीं पे हम पॉलिटिकल साइंस इंटरनेशनल रिलेशंस में जाएंगे तो एक इवेंट पूरे डायमेंशन चेंज कर देती है। फॉर एग्जांपल मैं बोलूंगा 9/11 हम सभी जानते हैं। 9/11 होने के बाद पूरे वर्ल्ड के डायमेंशंस इस साइड में थे वो इस साइड में हो गए, 180 डिग्रीज में इंटरनेशनल रिलेशन चेंज हो गए। कैसे?
जो यूएसए अभी तक टेररिज्म टेररिज्म नहीं बोल रहा था, उसको खुद को टेरर अटैक हुआ तो उन्होंने immediately war on terror declare किया। तो पूरा इससे इंटरनेशनल रिलेशन चेंज हो गया। अब तक इंडिया बोल रहा था कि क्या, कि टेरर अटैक टेरर अटैक, कोई सुन नहीं रहा था। तो अभी यूएस और इंडिया के टाइप स्टार्ट हो गए against the terrorism, international terrorism, उसके अगेंस्ट सभी कंट्रीज इकट्ठा। तो पॉलिटिकल साइंस इंटरनेशनल रिलेशंस में इंटरनेशनल रिलेशंस उस डायमेंशन से चेंज हो गए। सो एक इवेंट पूरा, मतलब ये क्या है, डायनामिक है, हमें उस वे से उसको सोचना है। तो सिलेबस को हमें दो वे से सोचना है, स्टैटिक है, डायनामिक है, उसकी लेंथ क्या है, और तीसरे वे से एक सोचना है कि जीएस में भी उसका क्या कंट्रीब्यूशन है, उसका क्या हेल्प हो सकता है हमें। तीसरा पॉइंट है मटेरियल और चौथा पॉइंट है गाइडेंस। मटेरियल कंसाइज चाहिए और गाइडेंस मतलब हमें यूपीएससी के लिए कैसे पढ़ना है, कैसे आंसर लिखने हैं, ये पता होना चाहिए। इस वे से सोच के ही एक कैंडिडेट ने अपना ऑप्शनल चॉइस करना है, न कि रैंडमली एक मेरे फ्रेंड ने ये ऑप्शनल लिया है तो ये भी मैं लेता हूं, ओके, या मुझे लग रहा है ये मैं बहुत अच्छे से लिख सकता हूं, या तीसरा मेरे ग्रेजुएशन को ये था, या चौथा यूपीएससी के टॉपर्स का ये था जनरलिस्ट तो मैं भी ये लेता हूं। ऐसा नहीं ये करना है। सो हमें स्ट्रांगली एनालिटिकल वे से ऑप्शनल हमारा प्रॉपर लेना है और उसी वे से प्रिपरेशन स्टार्ट करना है। बट बिगिनर्स ने प्रिपरेशन ये यूपीएससी का जीएस का 1-1.5 महीने का प्रिपरेशन करने के बाद ही ऑप्शनल के बारे में अच्छे से सोचना है। ओके, इस वे से अगर हम प्रॉपरली ऑप्शनल सिलेक्ट करेंगे, उसका प्रिपरेशन करेंगे आगे, तो डेफिनेटली हमें अच्छे खासे मार्क आ सकते हैं और हम मेंस क्रॉस करके इंटरव्यू में जा सकते हैं। All the best.